आईफोन को बैन कर दिया गया है क्योंकि उसकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन नॉर्मल स्टैंडर्ड से बहुत ज्यादा हाई थी। इतनी ज्यादा हाई थी कि भाई कैंसर भी हो सकता था। फ्रांस में ANFR एक डिपार्टमेंट है जो रेडिएशन वगैरह को कंट्रोल करता है। उन्होंने 141 फोन मार्केट से रैंडम खरीदे जिनमें आईफोन भी थे और लेबोरेटरी में टेस्ट कराए तो पता चला कि दो आईफोन 12 ऐसे निकले हैं जिनका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन 5.74 what पर केजी है। देखो इसको मैं बताता हूं कि नॉर्मली हमारा जो शरीर है वो 4 वॉट पर केजी तक एब्जॉर्ब कर सकता है। यूरोपियन देशों में इसे वैसे तो 2 वॉट पर केजी रखा गया है, बल्कि इंडिया में तो 1.6 वॉट पर केजी रखा हुआ है। आप अपने फोन में *#07# डालेंगे तो आपकी वो एक SAR value आ जाएगी। वो लिमिट सेट है, इंडिया में 1.6 है और यूरोपियन देशों में वो 2.0 है, लेकिन वहां पे फिर भी कह रखा है कि 4.0 तक भी चल जाएगा, उसके नीचे नीचे होना चाहिए, उतने में भी काम चल रहा है। ये टीवी या माइक्रोवेव, रेडियो, इनमें भी यूज होती है, लेकिन एक लिमिट तक हमारा शरीर उसे एब्जॉर्ब कर लेता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन 4.0 के बाद वो खतरनाक होना शुरू हो जाती है। 4.1, 4.2 ये भी खतरनाक है। लेकिन आईफोन 12 की 5.74 निकली है, ये बहुत हाई है। ऐसे में यहां पर सेल बैन कर दी फ्रांस में, बाकी देशों में भी अब ये चेक चल रहा है और बाकी आईफोन्स पे भी चेक चल रहा है कि भैया क्या हो रहा है। अपने एंड्रॉइड आईफोन में भी चेक करके देख सकते हैं, लेकिन कंपनी ने अपने हिसाब से उसे सेट कर रखा है। चेक करने के लिए एक डिटेक्टर आता है, एक डिवाइस आता है, उससे ही आप चेक कर सकते हो, वैसे पता नहीं चलता है। नॉर्मली इसके हाई होने से डिजीनेस, मेमोरी लॉस, शरीर में इफेक्ट, बर्न या एक लेवल पे बढ़ने के बाद कैंसर होने के भी चांसेस होते हैं। तो है ये बेहद खतरनाक। तो ऐसे में बाकी देशों में ये चेक हुआ है और यदि आपके पास आईफोन है तो तुम तो अमीर हो गई। मार्केट में EMF detector आता है 4-5 हजार का, तो ले लो, एक बार चेक कर लो। यदि तुम्हारे पास विशेषकर आईफोन 12 है तो चेक कर ही लो, और आईफोन वाले चेक कर लो, वरना आईफोन के चक्कर में ससुरे कभी पुत जाओ तुम। और भैया भारत में तो ज्यादा दिक्कत मुझे लगता नहीं है, क्योंकि इन फालतू चीजों के लिए हमारे पास टाइम नहीं है। भारत में तो बहुत सारी चीजें ऐसी बिकती हैं जो बाहर बैन है, जैसे रेड बुल बैन है, कॉलगेट बाहर बैन है बच्चों के लिए, या ऑल्टो क्रैश टेस्ट में फेल हो गई है लेकिन यहाँ बिक रही है धड़ल्ले से, कुत्ते की साबुन लाइफ बॉय जो हम अपना घिसे जा रहे हैं, लाइफ बॉय है जहां तंदुरुस्तियां वह घंटा, यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन चेक करने का हमारे पास टाइम नहीं है, हम बढ़िया हैं, जी रहे हैं। लेकिन फिर भी यदि तुम्हारे पास आईफोन है या कोई फोन है और तुम रेडिएशन से बचना चाहते हो तो कुछ चीजें बस तुम कर सकते हो कि लाइक जब बैड सिग्नल आ रहे हो, लो सिग्नल आ रहे हो, तो फिर आप अवॉइड करें कॉल करना या लाउड स्पीकर पे बात करें, उससे थोड़ा डिस्टेंस रहता है। जब आप फोन को चार्ज करते हो उस वक्त चलाने से बचो, क्योंकि उस वक्त भी ये हाई लेवल पे होता है। इसके अलावा जब यूज ना हो तो हो सके स्विच ऑफ कर दो। इन चीजों से थोड़ा मोड़ा बच सकते हो, ज्यादा नहीं बच सकते। लेकिन फिर भी यदि आप आईफोन वगैरह लेने जा रहे हो तो अभी बाकी चीजों का रुझान भी आ जाने दो, क्योंकि बाकी देशों में अभी इसे चेक किया जा रहा है और कर रहे होंगे छुप छुप के। एप्पल ने इस पे कहा है कि देखो भैया बात ऐसी है, हम एक सॉफ्टवेयर अपडेट दे देंगे और इससे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। एप्पल द्वारा दिए गए सॉफ्टवेयर अपडेट करते वक्त तो हमारे फेफड़े कांप देते हैं, क्योंकि इन्होंने बैटरी वैटरी स्लो भी कर दी थी। लेकिन बाकी देशों में मुझे नहीं लगता कि अब कोई कंप्लेंट आएगी, क्योंकि शायद एप्पल ने इसमें जुगाड़ बुगाड़ कर दिया होगा, अब कोई दिक्कत नहीं है। बाकी तुम आईफोन ले रहे हो तो मैं इसे मोस्ट रेप्यूटेड कंपनी मानता हूं, और वो ऐसी लापरवाही करता है इतने हाई लेवल की, 5.74, ये बहुत हाई है। बाकी कंपनियों पे क्या ही भरोसा करें, क्या ओप्पो, क्या पोपो, क्या लावा, क्या पावा, सब बकवास है, सबका डर है। तो भाई यदि तुम यूज कर रहे हो फोन, भैया यदि तुम यूज कर रहे हो फोन तो दो चार चीजें जो मैंने बताई हैं कर लेना, और आईफोन ले रहे हो तो एक बार फिर भी लेबोरेटरी टेस्ट आ जाने दो, तब जाके आईफोन को सोचना, खरीदना। बाकी आईफोन रखने वालों या खरीदने की इच्छा रखने वालों को तो मैं बस एक सलाह देना चाहूंगा कि आथू।